कहानीकार Yashpal की एक विख्यात कहानी है Parada. ये कहानी उनके तर्क का तूफान इस कहानी संग्रह में संग्रहित है। इस कहानी में चित्रण है चौधरी पीरबख्श तथा उसके परिवार का। Choudharypeerbaksh बहुत ऊंचे खानदान से हैं, लेकिन अब गरीब हैं। उनकी आर्थिक स्थिति बहुत दयनीय है। लेकिन अपने अतीत का गौरव बचाने के लिए चौधरी पीरबख्श लोगों के सामने अपनी गरीबी नहीं आने देते, बल्कि अपनी इज्जत या प्रतिष्ठा बचाए रखने के लिए अपने परिवार को, जैसे उनकी पत्नी, उनकी माँ, उनके बच्चे, लड़कियाँ, लड़के, तो उनको घर से बाहर भी नहीं निकलने देते। छोटा मोटा काम भी है तो वो खुद करेंगे, लेकिन परिवार की स्त्रियों को या बच्चों को बाहर नहीं आने देंगे। इस तरह से उनके घर के दरवाजे पर टंगा हुआ एक Parada उनकी परिवार की इज्जत की रक्षा करता है। लेकिन ये सब कितने दिनों तक चलेगा? एक दिन ऐसा आ जाता है कि बबर अली खान नाम के एक पठान से जो उन्होंने कर्जा लिया है उसे जब चुका नहीं पाते तो बबर अली खां आता है और वह Parada हटा देता है। जब Parada हट जाता है तो असल बात परिवार की गरीबी लोगों के सामने आ जाती है। परिवार की स्त्रियों के शरीर पर ठीक तरह से कपड़े भी नहीं हैं, सब लोग देख लेते हैं। यहाँ कहानी का अंत होता है। इस तरह से Yashpal जी ने Parada इस कहानी में चित्रण किया है कि किस तरह से चौधरी पीरबख्श अपने परिवार की प्रतिष्ठा को, झूठी प्रतिष्ठा को बचाए रखने का हर संभव प्रयास करते हैं, लेकिन अंत में असफल हो जाते हैं। तो आज हम चर्चा करेंगे Parada इस कहानी के कथानक की तथा उसके पात्रों की।
आज हम चर्चा करते हैं हिंदी के एक विख्यात लेखक Yashpal की एक प्रसिद्ध कहानी की, जिस कहानी का शीर्षक है Parada. Yashpal आधुनिक हिंदी के महत्वपूर्ण कथाकार हैं। वे मार्क्सवाद से अर्थात कम्युनिज्म से प्रभावित थे तथा देश की गरीब तथा शोषित जनता उनके साहित्य का केंद्र बिंदु है। सामाजिक असमानता, आर्थिक शोषण तथा अन्याय का उन्होंने विरोध किया है। Parada कहानी का सारांश। खुद को प्रतिष्ठित कहलाने वाले चौधरी पीरबख्श तथा उनके परिवार की आर्थिक विपन्नता और झूठी प्रतिष्ठा तथा इसके कारण परिवार की दुरावस्था तथा अपमान, इसका चित्रण इस कहानी में किया गया है। चौधरी पीरबख्श इस कहानी के प्रमुख पात्र हैं, जो एक तेल की मिल में क्लर्क का काम करते थे और यह कहानी उन्हीं के परिवार की है। पीरबख्श सितवा की कच्ची बस्ती में रहते थे। पत्नी, तीन लड़कियां, दो लड़के तथा पीरबख्श की मां घर में थी। खाने वाले इतने सारे सदस्य और कमाने वाले सिर्फ पीरबख्श। उनकी तनख्वाह थी अठारह रुपये महीना। उसमें से दो रुपये मकान का किराया चला जाता। बाकी बचे पैसों में खर्च चलाना मुश्किल ही नहीं, असंभव था।
हर महीने घर की कोई ना कोई छोटी मोटी चीज़ गिरवी रखकर पैसे लाते और खर्चा चलाते। किसी तरह बस्ती में परिवार की इज्जत थी और यह इज्जत उनके चौ, चौखट पर लगे पर्दे की वजह से थी। Parada एक पद्धति है, रिवाज है और माना जाता है कि पर्दे के अंदर रहने से इज्जत सुरक्षित रहती है। चौधरी पीरबख्श के परिवार की हालत बस्ती के लोगों से छिपी थी। इसका कारण भी था यह Parada. इस पर्दे के अंदर उनके घर की इज्जत छिपी रहती थी। इस पर्दे में कभी छोटा सा भी छेद हो जाता तो घर की औरतें अंदर से सिलाई करके उसकी मरम्मत करती। बस्ती में ब्याज पर रुपए देने वाला एक पंजाबी खान है, बब्बर अली खां। पीरबख्श खान को शैतान समझते थे, परंतु आर्थिक विपन्नता से लाचार होकर एक बार उससे कर्जा लेने की नौबत आती है। पीरबख्श खान से चार रुपए कर्ज लेते हैं। आठ महीने में कर्ज चुकाना है। सात महीने किसी न किसी तरह किश्त दे देते हैं, परंतु आठवें महीने में समय पे नहीं दे पाते। तब बबर अली खान दरवाजे पर खड़ा गालियां देता है, पैसा वसूलना चाहता है, पर पैसे नहीं मिलते। उसे लगता है कि पीर बख्श घर के अंदर छिपे है, इसलिए वह घर की कोई चीज़ ले जाने के उद्देश्य से चौखट पर लगा Parada हटाता है और अंदर जब देखता है तो खान तथा बाहर जमी भीड़ सहम जाती है, क्योंकि घर की औरतें और लड़कियां भय से कांप रही है और लज्जा रक्षा के लिए उनके शरीर पर कपड़े नहीं हैं, बल्कि सिर्फ कुछ चीथड़े हैं, वस्त्रों के टुकड़े हैं। उस नग्नता की झलक से खान की कठोरता भी पिघल जाती है और वह असफल वापस लौट जाता है। पीरबख्श यह अपमान सहन नहीं कर पाते और वहीं बेहोश होकर गिर पड़ते हैं। जब होश में आते हैं तो गिरे हुए पर्दे को फिर से उठाकर लगाना नहीं चाहते, क्योंकि शायद अब उसकी आवश्यकता ही न रही थी। पर्दे में स्त्रियों की जो आबरू छिपी थी वह अब सबके सामने आ चुकी थी। यह कहानी का अंत होता है। कहानी के प्रमुख पात्र। Parada कहानी के पात्र हैं चौधरी पीरबख्श, उनकी माँ, पत्नी, तीन लड़कियां, दो लड़के और पठान बबर अली खां। इनमें से चौधरी पीरबख्श तथा बबर अली खां ये दोनों प्रमुख पात्र हैं। चौधरी पीरबख्श प्रमुख पात्र के रूप में हमारे सामने उपस्थित होते हैं। उन्हीं के चरित्र चित्रण द्वारा कहानीकार ने इस समस्या पर प्रकाश डाला है। वे एक तेल की मिल में क्लर्क का काम करते हैं। परिवार में छोटे बड़े मिलकर खाने वाले आठ व्यक्ति और इतनी कम आमदनी में पूरे परिवार का गुजारा करना आसान बात तो नहीं थी, फिर भी किसी न किसी तरह से वे अपने परिवार को चलाते थे। अचानक कोई समस्या खड़ी हो जाती और खर्चा बढ़ जाता तो चौधरी घर के कपड़े, बर्तन तथा जेवर गिरवी रखकर काम चलाते थे।
पीर बख्श गरीब हैं, लेकिन मेहनती और इज्जतदार हैं। सितवा की कच्ची बस्ती में वे अकेले पढ़े लिखे सफ़ेद पोश हैं और दरवाजे पर पर्दा भी लगा रहता है, इसलिए मोहल्ले में उनकी इज्जत बनी है। पीर बख्श झूठी मान मर्यादा को संभालने की कोशिश करते थे। कच्ची बस्ती में रहने पर भी घर की औरतों को बाहर का कोई काम करने नहीं देते। यहाँ तक कि नल से पानी भरने का काम भी वो सुबह शाम खुद किया करते थे। आमदनी की कमी और बढ़ते खर्च के कारण उनकी चिंताएं, विवशताएं दिन ब दिन बढ़ती ही जाती हैं। अपनी असलियत छुपाकर परंपरागत मान सम्मान तथा झूठी प्रतिष्ठा को बचाने का प्रयास करते हैं और खुद मुसीबतों में फंसते चले जाते हैं और अंत में कहीं के नहीं रहते। दूसरा पात्र है बबर अली खां। पंजाबी खान बबर अली खां सितवा की कच्ची बस्ती में साहूकारी का व्यवसाय करता है। पैसों की लेन देन करने वाले अन्य साहूकारों की तरह खान भी कठोर और निर्दयी है। उसके हृदय में कर्जदार के प्रति कोई इंसानियत की भावना नहीं है। हर कर्जदार को वह झूठा और चोर समझता है तथा स्त्रियों को भी गालियां देता है। अंत में जब वह पीर बख्श के घर में घुस जाता है तो उसकी लड़कियां और पत्नी की अर्धनग्न अवस्था देखकर वह ग्लानि से झुक जाता है, पर्दा आंगन में वापस फेंकता है और गुस्से भरी निराशा से वापस लौट जाता है। पर्दा यह यथार्थवादी कहानी है। इस कहानी का पर्दा पीर बख्श के घर की दुरावस्था का रक्षक है, दारिद्र्य को छिपाता है, परंतु जब पर्दा हट जाता है तब उनकी इज्जत खाक में मिल जाती है। कहानी की भाषा पात्रों के अनुकूल तथा प्रवाही है। पात्रों का प्रभावी चित्रण हुआ है। पीर बख्श की झूठी प्रतिष्ठा तथा अंत में उससे पर्दा हट जाने की बात सांकेतिक रूप से व्यक्त की गई है। इस तरह से यह एक सफल कहानी है।
तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए और लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब करना ना भूलें।